अस्सलाम वालेकुम my dears, आज से हमने Constitution of Pakistan 1973 पर लेक्चर सीरीज़ स्टार्ट की है, जहां जिसमें हम पहले इंट्रोडक्शन को देखेंगे। constitution का जो फर्स्ट जो हमारा लेक्चर है वो इंट्रोडक्शन के मुतल्लिक होगा, जहां हमें पता चलेगा कि इसका जो है बैकग्राउंड क्या है और उसके जो बेसिक कॉन्सेप्ट हैं वो क्या हैं। उसके साथ साथ ये जो हमारे constitution के लेक्चर्स होंगे वो जो है किसी लॉ के स्टूडेंट के लिए नहीं होंगे ओनली, बट ये हर सिटीज़न ऑफ पाकिस्तानी के लिए होंगे। इनको जो है हम बिल्कुल सिंपल तरीके से जो है डिलीवर करेंगे, जो हर सिटीज़न ऑफ पाकिस्तानी जो है आसानी से समझ सकेगा, जो उनके लिए बहुत ही जो है फ्रूटफुल साबित हो सकते हैं। तो अगर हम बेसिक इंट्रोडक्शन में इसके कुछ जो हैं कॉन्सेप्ट देखें तो जो फॉर्म ऑफ government होता है, कुछ जो है पार्लियामेंट्री कहीं होता है, कहीं जो है Presidential form of government होता है। Parliamentary, parliamentary form of government और Presidential form of government. तो parliamentary form of government में क्या होता है और Presidential form of government में क्या होता है। Parliamentary फॉर्म ऑफ जो government होता है वहाँ पीएम जो है हेड ऑफ जो है government होता है, और Presidential form of government में वहाँ जो है एक ही बंदा होता है जो हेड ऑफ स्टेट भी होता है और हेड ऑफ government भी होता है। अगर हम पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशंस की बात करें, 1956 में जो पाकिस्तान का फर्स्ट constitution आ रहा है, जहां हमारा ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन उसका जो है एज अ प्रियम्बल का स्टेटस ले रहा है, ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन। जो हमारा सेकंड constitution है वो 1962 है और थर्ड जो हमारा constitution है वो है 1973, जो हम अब इन डिटेल जो इसके जो भी आर्टिकल्स हैं वो हम इन डिटेल जो है डिस्कस करेंगे, जैसे कि हमें आसानी से इनकी अंडरस्टैंडिंग आ जाए। तो 1956 में जो हमारा constitution आया था वो था parliamentary form of government, वहाँ था parliamentary form of government.
तो यहाँ जो था Presidential form of government था, और सेम जो है एज इधर parliamentary form of government है। अभी अभी जो पाकिस्तान या का अभी जो करंट ऑपरेटिव जो constitution है वो जो है parliamentary form of government है। तो जो ये 1956 में आया है, ये हमारा फर्स्ट constitution है। हमने इससे पहले 1935 का जो constitution था एज ए इंटेरिम constitution लेके उसको आगे चले थे। उसके साथ साथ हमने 90 ये जो ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन है ये 1949 में पास किया, किया गया था, और ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन के ही को जो है एज ए जो है प्रीएम्बल का स्टेटस दिया गया। उसके साथ साथ 1962 जो है, जैसे ही 1956 का जो constitution एब्रोगेट किया गया और मार्शल लॉ लगा 1958 में, 1958 में जैसे ही मार्शल लॉ लगा तो उसके बाद फिर जो है ना constitution जो है ख़त्म हो गया था। फिर 1962 में हमारा दूसरा constitution आ रहा है, उसके साथ फिर नीचे हम आ रहे हैं तो तकरीबन मेरे ख्याल में 1969 में दोबारा मार्शल लॉ लग रहा है। उसके बाद जो है 1973 में जो है तीसरे मर्तबा constitution बन रहा है। उसके अलावा दो मर्तबा इसको जो है इस constitution को जो एक मर्तबा पुट इन अबेंस कर दिया गया, एक मर्तबा मुशर्रफ साहब ने 1999 में इमरजेंसी लगाई थी, तो ये constitution को साइड पे रख दिया था। तो उस हवाले से उस टाइम इन्होंने क्या किया था, जो मार्शल लॉज थे और मार्शल लॉज के ड्यूरेशन में जो ये constitution पुट इन अबेंस या कुछ एब्रोगेट कर दिए गए थे, तो उस टाइम पीसीओ और एलएफओ लीगल फ्रेमवर्क आर्डर बनाए गए थे। तो उस टाइम आर्डर्स का ही पावर होता है उन बंदों के पास जो मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं, क्योंकि इन प्लेस ऑफ constitution किसी न किसी चीज़ को और किसी न किसी डॉक्यूमेंट्स को लेके आना होता है कि मुल्क को आसानी से जो है हम रन कर सकें, जो उसके रेगुलेशंस हैं और जो आर्गन्स ऑफ द स्टेट हैं, जैसे कि जुडिशरी है, एग्जीक्यूटिव बॉडी है और उसका जो लेजिस्लेचर है वो आसानी से काम कर सके। तो लेजिस्लेचर तो नहीं होता, असेंबलियाँ नहीं होती, मगर जो और डिपार्टमेंट्स हैं वो आसानी से काम कर सकें within the framework of such rules and regulations which was passed by the martial administrators. तो हमने ये कॉन्सेप्ट देखा। तो parliamentary form of government की अगर बात करें तो हमारे यहाँ दो constitution में parliamentary form of government आ रहा है, एक 1956 में और दूसरा हमारा 1973 में आ रहा है।
और जो हमारा parliamentary form of government जो है हमने उधर यूके से अडॉप्ट किया हुआ है और Presidential form of government हमने 1962 यूएसए से अडॉप्ट किया था। और यूएसए में जो गवर्नमेंट है वो है जो Presidential form of government. Presidential form of government क्यों ही इसको कहते हैं? क्योंकि यहाँ प्रेसिडेंट को डायरेक्ट वोट किया जाता है। ऐसे ही आप यूएसए में देखेंगे तो उधर यूएसए को डायरेक्ट वोट किया जाता है। इधर अगर पाकिस्तान की बात करें, इंडिया की बात करें या उसके नेबरहुड के और कंट्रीज़ जो parliamentary form of government को कंटेन करते हैं तो वहाँ डायरेक्ट किसी प्रेसिडेंट या पीएम को वोट नहीं किया जाता। यहाँ हम एमएनएज और पार्लियामेंटेरियंस को वोट करके उनको आगे भेजते हैं, जहाँ से वो असेंबली से जो है अपने जो रिप्रेजेंटेटिव जो उठते हैं वो ही प्रेसिडेंट और पीएम बन जाते हैं। तो Presidential form of government में प्रेसिडेंट दो ही काम संभालता है, एक तो वो हेड भी होता है, दूसरा वो जो है हेड ऑफ स्टेट भी है और हेड ऑफ government भी है। Parliamentary form of government में only head of government PM होता है, उसके साथ साथ जो हेड ऑफ स्टेट होता है वो नॉमिनल ऐसे ही प्रेसिडेंट होता है जिसके पावर्स नहीं होते, वो ऐसे ही ऑफिस को इंजॉय करता रहता है। तो ये हमारा कुछ कॉन्सेप्ट था पार्लियामेंट्री और प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ। और constitution कुछ होते हैं रिटन, कुछ होते हैं अनरिटन। रिटन की अगर हम बात करें, रिटन अनरिटन, अनरिटन, रिटन का ये मतलब हरगिज नहीं कि लिखा हुआ हो, क्योंकि रिटन लिटरल लैंग्वेज और लीगल लैंग्वेज में दिन एंड रात का फ़र्क है। दिन एंड रात का it means day and night का डिफरेंस होता है लीगल लैंग्वेज और लिटरल लैंग्वेज। लिटरल जो आम कॉमन लैंग्वेज है इंग्लिश की, उधर जो रिटन का मतलब होता है कि आपने किसी भी कोई भी ऐसी चीज़ जो लिखी है तो it means वो रिटन है। अगर मैं कोई ऐसा डॉक्यूमेंट लिखता हूँ तो वो रिटन में उसको कंसीडर किया जाता है, मगर यहाँ ऐसे कभी भी नहीं है, क्योंकि लीगल और जो कॉमन इंग्लिश है उसमें बहुत डिफरेंट है। इसलिए रिटन का मतलब यहाँ ये होता है कि वो किसी पार्लियामेंट से पास किया हुआ हो, पार्लियामेंट या किसी असेंबली से इनेक्टेड हो, इनेक्टेड हो या पास किया हुआ हो यूनानिमसली, तो हम उसको रिटन कहते हैं। जैसे कि पाकिस्तान का जो है वो पाकिस्तान का जो constitution है वो रिटन है, क्योंकि जो हमारा 1973 वाला constitution है drafted by the government of Zulfikar Ali Bhutto, तो ड्राफ्ट किया गया था उधर से। फिर असेंबलीज में जो है ना 12 अप्रैल 2000, 12 अप्रैल 1970, मेरे ख्याल में 12 अप्रैल 1973, 12 अप्रैल 1973 में उधर से क्या होके आया था, पास होके आया था। और जो इन्फोर्समेंट इसकी हुई थी 1973 वाले constitution की, वो फोर्टीन अगस्त 1973 में हुई थी। इनकी इन्फो, जो इन्फोर्समेंट हुई है, इन्फोर्समेंट का ये मतलब होता है कि उसका अमल दरामद, उसका जो इफ़ेक्ट है वो कब से स्टार्ट होगा। और इसके साथ एक और लफ्ज़ होता है इतलाक, it means जो उसकी जो है एक्सटेंट कहाँ तक होगी। तो यहाँ ये ऑब्वियसली इसका जो एक्सटेंट होगा वो पाकिस्तान पर ही होगा, पाकिस्तान से बाहर नहीं होगा, पाकिस्तान के सिटीज़न पर ही एप्लीकेबल होगा। उसके साथ हमने बात कर रहे थे कि रिटन और अनरिटन की। रिटन जो constitution होता है वो रिजिड भी होता है, कहीं कहीं जो रिटन है वो रिजिड नहीं होते हैं। तो रिटन पाकिस्तान का रिटन है। अनरिटन की अगर हम एग्जांपल देखें तो यूके का जो constitution है वो अनरिटन है, वहाँ यूके में यूनिटरी फॉर्म ऑफ government है, इधर जो है हमारा parliamentary form of government है। उसके साथ जो हमारा है कुछ कोडिफाइड एंड अनकोडिफाइड। तो जो रिटन होते हैं वो कोडिफाइड भी होते हैं, कोडिफाइड होते हैं। उसके साथ जो अनरिटन होते हैं they are not codified, not codified. उसके साथ है ये, तो ये हमारे कुछ कॉन्सेप्ट थे। वैसे अगर सिंपली हम constitution को एक या दो लफ्ज़ में डिफाइन करें तो हम कह सकते हैं constitution is the supreme law of the land, constitution is the supreme legislation of any country, because constitution tells, tells about the functions of organs, how they work, how they, uh, they work according to constitution and within the framework of such articles. तो जो आर्टिकल्स होंगे उसमें ही उनके ही हवाले से जो है वो काम करते रहेंगे। और जो भी हमारा हमारे कंट्री में और किसी भी कंट्री के हवाले से अगर बात करें तो वहाँ का जो दस्तूर होता है उस दस्तूर आइन के within within the framework of दस्तूर आइन और constitution के ही मद्देनज़र देखते हुए जो भी लाज बनाए जाएंगे वो उसके कंसिस्ट हो, कोई भी इनकंसिस्ट ना हो। हाँ, जैसे कि हमारा अगर ये बेस कर रहा है इस्लाम के हवाले से, कुछ इस्लामिक प्रिंसिपल्स हैं, कुछ इस्लामिक प्रोविज़न इधर दिए गए हैं, तो हम पाकिस्तान में ऐसा कोई भी लॉ नहीं बना सकते जो हमारा अन इस्लामिक हो, जो रिपग्नेंट करे होली कुरान एंड सुन्नह के। तो और है हमारा तो आज ये था constitution. अगर constitution के हम सिंपल डेफिनेशन और है कि it consist of the basic principle that guide how country or state and its organs runs. तो उसके आर्गन्स कैसे रन करेंगे, उसके जो तरीक़ेकार होगा, वो फंक्शंस, रेगुलेशंस, जो सुप्रीम लेजिस्लेशन, उससे नीचे सब ऑर्डिनेशन लेजिस्लेशन कैसे होगी, ये पूरा प्रोसीजर हमें क्या बत, कौन बताता है, ये constitution बताता है। और जो हमारे और लाज हमारे इनेक्ट होंगे किसी भी जो है सूबे से, किसी भी यूनिट से, कहीं भी पार्लियामेंट से, तो वो हमेशा जो है constitution को इंश्योर करेंगे। वो constitution के ही मुतल constitution के constitution को फॉलो करते हुए और लाज बनाए जाएंगे। ऐसा कोई भी लॉ नहीं बनाया जाएगा जो इनकंसिस्ट करे constitution को। Constitution के किसी भी आर्टिकल या शक या किसी सब आर्टिकल को, जैसे कि यहाँ हम पढ़ते हैं, अब जब भी आप आर्टिकल एट पढ़ेंगे तो वहाँ लिख लिखा हुआ है कि इनकंसिस्टी when any any जब भी कोई भी पार्लियामेंट ऑफ Pakistan, जैसे कि पार्लियामेंट ऑफ Pakistan अगर कोई ऐसा कानून बना रहा है जो इनकंसिस्ट कर रहा है फंडामेंटल राइट्स के साथ, तो वो लाज वाइड कंसिडर किया जाएगा। इसी ही तरीके से अगर हम कोई और लॉ पाकिस्तान में बनाएंगे जो constitution को जो है कंट्रास्ट करे, कन्फ्लिक्ट करे, जिसमें constitution और लॉ में डिस्प्यूट अराइज हो, तो फिर जो है वो लाज जो है नल एंड वाइड कंसिडर किए जाते हैं। और हमारा कॉन्सेप्ट कौन से हैं, तो रिटन, अनरिटन, कोडिफाइड भी हो गया, रिजिड, पार्लियामेंट्री। तो parliamentary फॉर्म और Presidential फॉर्म की बात करें तो parliamentary फॉर्म कहाँ कहाँ है? इंडिया में भी parliamentary form of government है, पाकिस्तान में भी parliamentary form of government है, और यूके में भी parliamentary form of government है, और यूएसए की अगर बात करें तो वहाँ presidential form of government government है, टर्की में parliamentary फॉर्म ऑफ टर्की में Presidential form of government है, और उसके साथ अफ़गानिस्तान में भी जो है वो है Presidential form of government. तो ये कुछ जो है वर्ल्ड के हवाले से हमने कुछ एग्जांपल्स देखे हैं कि उनके कौन से फॉर्म्स हैं और हमारा कौन सा फॉर्म ऑफ government है। और constitution का जो हमने देखा है कि constitution का मेन और मेजर फोकस जो है कौन सा होता है, कौन सा एरिया होता है। तो यहाँ जो है फीडल फॉर्म ऑफ constitution, एक अब जो हमारे यहाँ government है, constitution की अगर बात करें तो हमारा है feudal form, feudal form, feudal form और यूनिटरी फॉर्म में हम कुछ जो है डिफरेंस ड्रा करेंगे। Feudal form of constitution, feudal form of Constitution या आपको इसको गवर्नमेंट भी कह सकते हैं। तो फेडरल में क्या होता है, there is division of power. यहाँ डिवीजन ऑफ पावर होता है, जो पावर यूनिट्स में डिवाइड किए जाते हैं। यूनिट्स मीन्स प्रोविंसेस, सूबे जो हैं वहाँ उनको पावर दिए जाते हैं उनके, जैसे कि विरासत में किसी जो है बंदे को अपने बाप से कोई ऐसा चीज़ मिल रहा है, वो उससे वापस नहीं ले सकता आसानी से। इसी तरीके से तरीके से फेडरल फॉर्म में क्या होता है कि यूनिट्स और प्रोविंसेस को जो है ना पावर दिए जाते हैं एज ए डिवाइड करके on the basis of equal equality के बेसिस पे दिए जाते हैं। और यूनिटरी फॉर्म, अगर यूनिटरी की बात करें तो यहाँ एक सेंटर गवर्नमेंट होता है जो पूरा मामला जो है यही सेंटर संभालता है, सेंट्रल सेंट्रल गवर्नमेंट होता है। और यूनिट्स और प्रोविंसेस यहाँ भी होते हैं। यहाँ एक और लफ्ज़ है डेलीगेशन वाला, डेलीगेटेड। तो इनको जो है ना पावर डेलीगेटेड किए जाते हैं। It means अगर इनको जो पावर दिए जाते हैं for the purpose of regulation of the administration, वो एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने के लिए उनको पावर दिए जाते हैं, वो पावर आसानी से ले भी सकते हैं, उनको आसानी से वापस भी कर सकते हैं। तो जो मेन मेजर पावर्स होते हैं वो सेंटर के पास होते हैं। सेंटर मीन्स वो उनका जो सेंट्रल गवर्नमेंट होगा उन हवाले से। रिजिड और उसके बाद है Flexible का कॉन्सेप्ट। रिजिड और Flexible का कॉन्सेप्ट। अगर रिजिड की बात करें, रिजिड किस चीज़ को कहते हैं? रिजिड वैसे तो लिटरली मीनिंग है सख्त, लिटरली मीनिंग क्या है? स्ट्रॉन्ग, जो और सख्त हो, ऐसी चीज़ जो जल्दी में जो है मिल ना जाए, तो उस ऐसे चीज़ को हम रिजिड कहते हैं। मगर इधर ये मतलब नहीं है। रिजिड मीन्स वो constitution जिसको अमेंड करने में डिफ़िकल्टीज फेस आए। It means वहाँ बंदे ज़्यादा रिक्वायर्ड हो, टू थर्ड टोटल मेंबरशिप की रिक्वायर्ड हो, और हम constitution को जब भी अमेंड करें वहाँ हमें ऐसी कोई रिजिडिटी के हवाले से constitution को जो हमें क्या फेस आए, कुछ जो है डिफ़िकल्टीज फेस आए और वहाँ बंदों की ज़्यादा ज़रूरत पड़े टू थर्ड के मेजॉरिटी के हवाले से, तो फिर हम उसको कहेंगे ये रिजिड constitution है। ऐसे ही पाकिस्तान का जो constitution है वो भी रिजिड है, पाकिस्तान का constitution भी रिजिड है। और Flexible, Flexible वो constitution है जो इजीली चेंज हो सके, जिसमें सिंपल मेजॉरिटी रिक्वायर्ड हो अमेंडमेंट के लिए, किसी भी प्रोसीजर के लिए अगर हमें सिंपल मेजॉरिटी रिक्वायर्ड जहाँ हो, हम उसको कह सकते हैं कि ये जो है सिंपल मेजॉरिटी यहाँ रिक्वायर्ड है, इसलिए हम इसको कह सकते हैं सिंपल Flexible constitution. तो जो यूके है ये इसके जो constitution है वो Flexible है, और जो पाकिस्तान है इसका है रिजिड। इसको कभी-कभी हम पार्टली रिजिड और पार्टली जो है Flexible भी कहते हैं। कोई यहाँ कुछ माना कुछ ऐसे चीज़ें हैं जहाँ पार्टली जो है हमारे Flexible हैं और पार्टली रिजिड हैं, मगर मोस्टली जो हमारा पार्ट ऑफ the constitution है वो रिजिड है। उसके साथ हम अगर फैक्ट और फिगर की बात करें, कुछ फैक्ट्स हैं जो हम constitution के हवाले से, पाकिस्तान का जो constitution है उस उन, जो 1976 वाला और 1956, 1956 वाला जो constitution है वहाँ 234 आर्टिकल थी। 1962 वाला जो constitution था वहाँ 90, वहाँ थे 250 आर्टिकल्स। अब जो हमारा 1973 वाला है यहाँ है 280 आर्टिकल्स और इसके साथ साथ 12 चैप्टर्स हैं, 12 चैप्टर्स हैं। ये 12 अप्रैल उन्नीस सौ नाइनटीन सेवेंटी थ्री में जो है इनको पास किया गया था पार्लियामेंट से। इसका जो इन्फोर्समेंट किया गया था 14 अगस्त दो उन्नीस सौ सेवेंटी, नाइनटीन सेवेंटी थ्री। तो ये कुछ जो है इसकी बेसिक इन्फॉर्मेशन है about the 1917 of constitution. और जो हमारे constitution हैं उनके हवाले से, सब के हवाले से कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ मिल जाएगी। उसके साथ इसके जो कुछ शेड्यूल हैं, 7 शेड्यूल हैं, शेड्यूल्स। तो ये हम सारे जो भी 280 आर्टिकल्स हैं हम इनको जो है इन डिटेल डिस्कस करेंगे। अगर हम जो है इनको डिटेल ही डिस्कस करेंगे, कुछ जो है हम शेड्यूल के हवाले से भी बात करेंगे, उसके साथ साथ जो हमारी बेसिक आगे टर्मिनोलॉजी आएगी हम उनको भी देखते रहेंगे। आज के लिए हमारे जो है इंट्रोडक्शन के ही हवाले से था। आज हम इधर ही अपने जो है लेक्चर का जो है एंड अप कर रहे हैं। कल के लिए, कल जो हम स्टार्ट करेंगे वो आर्टिकल 1 से लेकर आर्टिकल 7 तक, और वहाँ हम जो है प्रीएम्बल को इन डिस्कस, डिस्कस करेंगे इन डिटेल। आज के लिए इतना ही काफ़ी। थैंक यू, बड़ी मेहरबानी।